डॉक्टर बाबा साहिप आमबेड़कर ओपन युनिवर्सिटी अवे आपने शरू करिए गुणात्मक अने संख्यात्मक संसोधनों तो गुणात्मक संसोधन मां गुणों नो अभियास थाई छे अने संसोधन तेमने तेमना संदर्भ मां समझिवा मागे छे जो गुणनों अर्थ छे ने अपड़े थोड़ों सिमीत पन कर दीतों शे गुण माटे एक अंग्रेजी शब्दा आपड़े वापरिये शे ये मार्क मार्क अटले खरेखर तो अनो अर्थ छे निशान पन आपने मार्क नो अर्थ घटनत संख्या मां करिये शिये मार्क अटले संख्या होई जाने एम अपने अने उपयोग मा लईए छिये खरेखर मार्क अटले निशान तमे नोकरी मां जोड़ाओ त्यारे सरकारी नोकरी मां सर्विस बूक मां शरीर पर नो एक निशान नोंधुवा मां आवे शे ये मार्क छे on the body अइडेंटिफिकेशन मार्क केवाइ इले गूण छे लक्षान छे संख्यात्मक संसोधनों छे आंकड़ा साथे काम पाड़े छे गुणात्मक संसोधन छे गूण साथे काम पाड़े छे संख्या साथे नहीं गूण साथे संख्या छे ए तमें एक, बे, त्रण, चार, पांच, एम, मल्टिपल करी शको, गुण मा यह उना पन था है, लेक गुणात्मक संसोदक, गुण मा रस्त रावे शे, यह जे संसोदक नो रस्त छे, एक गुण विशे छे, संख्या विशे ने, कसुक प्रमाण केटलू छे, केट लूं, यहाँ यह उना रस्त छे, केट ला, यहाँ ने, चत्था मा रस्त ए संख्यात्मक संसोदक छे जने, गुणात्मक संसोदक छे, एक गुण नी तक पास करे, संख्या नी ने ये गूण केटली वार छे येमा नहीं पर केट लो छे ये गूण येमा येने रस छे येना माप मा रस छे गूण करशाक नूँ अगरत्य नू लक्षन के स्वरूप छे जारे जथो ये नू परमान छे स्वरूप मा रस तर आवेशे गूण ना स्वरूप मा गूणात्मक संसोधन जारे संख्यात्मक संसोधन छे एना जत्था मा रस तर आवेशे कि ये गुण केटला माप माँ छे केटली वार छे येनी अवरुत्तियों केटली छे आ मोटो तफावत जे चे आछ गुणात्मक संसोधन अने संख्यात्मक संसोधन नो आ तफावत ये संसोधक ना लक्ष्ण तरीके पन आपने जोई शक्किये के गुणात्मक संसोधन करनार जे चे ए गुण माँ रस्तरावे चे येना स्वरूप माँ रस्तरावे चे लक्षण माँ रस्तरावे चे जारे संख्यात्मक संसोधन करनार येना जत्था माँ रस्तरावे चे प्रमान माँ रस्तरावे चे शूं ते गून छे अने केटलूं ते जत्थो छे यले गुणात्मक संसोधक ने शूं मा रस छे तरने तरनों मेडो छे यह सूं छे एमां जे संस्कृति जोवा मले छे लोक संस्कृति यह सूं छे गुणात्मक संसोधन नों प्रश्न छे जारे संसोधक संख्यात्मक अभीगम्ति चाले त्यारे यहमां केवा लोको आयवा छे अने ते केटला छे यहमायन रस छे तिया कई प्रवरूप्तियों थाई चे अने केटला प्रमान मा थाई छे यहमायन रस छे गुणात्मक संसोधक ने कई प्रवरूप्तियों थाई छे येमा रस छे जारे पेला ने किटली प्रवरूप्तियों थाई छे येमा रस छे ये संख्यामा माँ पे छे गूनमा माँ पे छे अभीगम्मा पाया नो तफावत छे गुणात्मक अर्थने उल्लेखे छे जारे संख्यात्मक अर्थने धारी ले छे ये अर्थ पेले छे धारी ले छे एटले निगमन करवो पड़े छे येमा निगमन थाई छे गुणात्मक छे ए अर्थने धार्तो नसी गुणात्मक अर्थनो उल्लेख करे छे अर्थने लेखे छे मेडवे छे प्राप्त करे छे त्यां सुदी पहुंचे छे एटले आगम इप्रमान नकी करिए जे प्रमान चाली शक्षे कारंगे अर्थ पहले थी दारी लेवाम आये वो छे गुणात मक्मा अर्थ धारी न थी लेवा तो यहमा रचुवानों छे, अन्य एटले यहमा लवचिकता छे, यहमा जुदूपण कसुक निकले, धार्यू होई एना थी, जुदूपण होई छके, यहमा धार्यलुद्ण थी, यहमा जे मले छे, यहने ज वरणवववा मा आवे छे. लोको जे विशिष्ट भावतिक, एटिहासिक, अन्य सामजिक वात्तावरण मा रहे छे, ते लोको शुँँ विचारे छे, शुँँ करे छे, तेने प्रभावित करे छे. लोको उपर जे नो प्रभाव छे, एब आवतो कई, तो विशिष्ट भावतिक, एटिहासिक, अन्य सामाजिक वात्तावरा. तो गुणात्मक संसोदने एमार रस्ट छे, आविशिष्ट ताने कारणे, लोको मा पन वैशिष्टिय जोवा मले छे, गुणात्मक एने ताके छे, गुणात्मक संसोदने एमार रस्ट छे. गुनात्मक संसोदन्नु लक्ष संदर्भथी संवेदन्शिल, संकूल औने सामाजीक रिते रचला अर्थ थी दोराता मानवीय वर्तन, अनुबव औने परिष्थितिने वदारे सारी रिते समझवानु छे। समझवानु छे, ओलखवानु नती। एटले विशिष्ट छे, एटले एमाँ वईविध्य छे। जो कोई एक संसोदन योजिनाने लईने, आथ दराहेलू संसोदन, ओ नामना संसोदक करे, तो एज रिते थाशे, ब नामना संसोदक करशे, तो एज रिते थाशे। अने जो बाकी नी बादी बाबतों सरखी छे, तो एना परिणामो पन समान छे, संख्यात्मक संसोदन मा। गुणात्मक संसोदन मा यह नहीं थाए। कारण के गुणात्मक संसोदन छे, ए आगमन तर्क छे, ए सौस्ट डेटा उपर काम करे छे। अने एमा संसोदक नी पोतानी ख्रमत्या पन पढ़ेचे। एमा वातावरण, एमा परिश्थिती, अनुभव अबदु बदलाईचे। एटले गुणात्मक संसोदन नी आ लाक्षन इकता छे, अने ए रिते संख्यात्मक संसोदनो करता, संख्यात्मक व्यूह रचना करता, जुदु पढ़ेचे। एमा गुणात्मक माहिती विश्लेशन नी प्रक्रियावो मा पन तफावाचे। जो एमा केवी रिते थाई छे। तेले मा आपड़े जोयो तो के संख्याने अंक्षास्त्रीय रिते विश्लेशित करवामा आवे छे, परिणाम सुदी पहुचवामा आवे छे। संदेल गुणात्मक माहिती विश्लेशन नी पांच मुर्भूत प्रक्रियावो दर्शावे छे। आपांच कई छे, एक छे माहिती नी प्राप्ती, माहिती नी प्राप्ती ज विश्लेशन नी प्रक्रिया छे, बिजी छे अगत्यना विभागोनी नोंद करवी, एकत्र करवी, अबी प्रक्रिया, माहिती नी प्राप्ती करवी एक मोलबूद प्रक्रिया चे, एना उपर अगत्यना विभागोनी नोंद करवामा आवे चे, यमाथी साम्यधरावती बाबतों एकत्र करवामा आवे चे, यमाथी एकत्रित बाबतों उपर विचारना करवामा आवे चे, अने छेले एहवाल लखवामा आवे चे अने रिडक्षन पण क्यावा मावेश। तो आ प्रक्रिया द्वारा माहीतिनु विशलेशन थाई छे, माहीतिनु प्रुथक करण थाई छे। यहले आ प्रुथक करण ए संख्यात्मक नी तुल्ना आये जो साव जुदा प्रकार नुश। अन्ने आमा संसोधक नी पोता नी संडोवनी ए जोवा माले छे। माहीति विशलेशन माटेनु एक सामन्य मोडेल यहां स्क्रेन उपर तमने जोवा माले से त्यारे। माहीतिनु एकत्री करण थाई, यह माहीतिनी रजुवात थाई, माहेतिनु संख्यपी करण थाई अने तारणों लखवा के चकाश्वानी प्रक्रिया थाई। अमुँ बोली देखाडूशु। गुणात्मक माहीति विशलेशन माटेनु सामन्य मोडेल जो गुणात्मक माहीति विशलेशन नी प्रक्रिया यहां पांच स्टेप्स छे। पांच बाबत आपी छे। पहलू छे माहीति नी प्राप्ति पछी अगत्यना विभागों नी नोंद करवी। यह बीजू छे। त्रीजू छे। साम्य धरावती बाबतों एकत्र करवी। यह समानताओ छे। यह तारवी लेवी। पछी एकत्रित बाबतों उपर विचारना करवी। अन्य छेले एहवाल लखवो। अनी जमागी। विशले जनम्नी प्रक्रेयाव माँ पाँच पगतिया। आड़ाख़ँ कर्वी। घे टारिडक्षण जे में केतूरे संक्षेपी करण कर वो। यह ना विशे आपडे आगल० जो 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 माहीति एकत्र करवी। पछी माहीतिनी रजुआत करवी। माहीतिन sittया संक्षेपी करण करवू। तारणों लखवा के चकाशवा, अचार बाबतों यहां मुखी है, हो एमाजी एरो करया शेने एना ओपर जरे आपने द्यान देए, तो एना थी एक मोडेल शे, एक के भी रिते काम करे शे, एना अपने ख्याल आउशे, जो माहीतिनू एकत्री करन करू, हो यह तमें सिद्धी माहीतिनी रजु आत पन करी शको शे, एक एरो एम पन सुचवे शे, विजो एक एरो एम सुचवे शे, के माहीतिनू संक्षेपिकरन करो, जे मली शे, एमज माहीतिने रजु करी शकायम नथी, एटले ए माहीतिने अर्थसभर बनावा माटे एनू संक्षेपिकरन करवा माँ आपणे 15 लोकोनी मुलाकात लिधी है 15 मुलाकातो ना लेखन करीने आपणी पासे आपणे राख्या अचे पन ए पंदर है मुलाकातो आपणने शूँ कहें आपणे नक्की करवू और तो पहला यानू संक्षे पिकरन करवू पडशे पची आन्य रजुवात थे ही शक्षे पछी तम्हें तारणों सुधी चेह शक्षो पछी जो तारणों लखवा के चकाशवा ए तबक का थी फरी पाच्छो माहीती न एकत्री करन सुधी जवू पड़े उबने आपने लागे के आपने आजे तारण सुधी गया आपने जे तारणों ये हजी चकाशवू पड़े एम छे तो पुन्ह माहीती एकत्र करवा जवानू थाए अजे वदू माहीती लेवी पड़े अने वड़े पाची बाकी नी जे प्रक्रिया ओछे ये तो फरी थी करवानी थाए जे तो जो अवे संसोधन योजना शे एके भी बढ़लेगी आए नी लव चिकता छे अफ्लेक्जिबिलीटी शे तमें पंदर मुलाकातों ना आधार अजे तार्विरे आचो तमने कन्फ्यूजन थाई छे क्या आतो वदू कें येजी स्पस्ट थतू नथी तो लाओ अजी थोड़ा वदू लोकों नी मुलाकातों करिया येले वली पाचे तमें माहीती एकत्र करवा जाओ छे वली येज प्रक्रिया मा पाचे गोठ वाओ ज अने तारणों लखवा अने चकासवा त्रण बाबतों त्रण प्रवरुत्तियों ए वारमवार सतत चालूज रहे शे कराज करवानी गुणात्मक संसोधन मा अब छेले स्लाइट छे ये गटले के वी बाबतों मुकी छे कि गुणात्मक संसोधन नी साथे गाढ़री ते जो अबड़ाएगे ले छे येमा common understanding of this concept येम करीने जे बाबतों मुकी छे कॉंतितिव औने क्वालिटिव ना संदर्भमा ए के वी रिते थाई छे ये आएपू छे consistency consistency sets limits on the truth value and applicability of your research consistency ना संदर्भमा quantitative method जोईतो शूं तो येमा reliability get the same results on repeated tries वारम वार तमे ये संसोधन करो तो तमने समान परिणामो मले ये reliability छे एक संसोधन थाई येना परिणामो जवाज परिणामो बीजा संसोधन मा पन तमने तेज रिते करो तो मले तो ये reliable छे येनी विश्वसनी येता प्रस्थापित थाई छे stability over time एक समय थेयलू संसोधन वली थोड़ा समय पच्छी तमे करो तो पन तमने ये वाज परिणामो मले तो येना ती stability परिणामो नी स्थीर्ता येनी विश्वसनी येता दर्शावे छे representativeness across samples एक थी वदू नमूना हो लईने तमें ये काम करो एक ज व्याप विश्व माती एक थी वदू नमूना लेो आने यहना उपर तमें संसोहदन करो। अने जे परिणामों मले यह परिणामों सर्खा मलवा। यह पना कंसिस्टन्सी जे। यह रिते इंटर कोडर, एक करता वधू कोडर हो जे गुँणांकन करता जँए। यह तमें नियुक्त करो। अनने ये जारे तमने समान परिनामों आपे, त्यारे पन येनी स्थीरता नकी थाई जे, qualitative methods में येनी सामेशनु थाई शके जे, तो dependability, another researcher can clearly follow the decision trail, you used and arrive at the same or comparable conclusions, तमने जे रिते conclusions उदी पहँचा, ए जे रिते बिजा को एक संसोदक बद्दूज काम करे छे, अने त्यां सुधी पहुचे छे, तो एनी consistency ए नकी थाई छे, पन जो आना जे भी सुगमता नथी त्या, qualitative जे भी सुगमता नथी, तो बिजी बाबत छे, ए truth value, internal construct validity, the items used to measure the concept from a single coherent whole, content validity, the measure covers the range of meaning included in the concept, quantitative research मा, संख्यात्मक संसोदन मा, अबदू स्वरोल छे, स्थापित्थ येलू छे, प्रस्थापित्थ ही गेलू छे, अने एटले, तमें ये मार्ग उपर निकली पड़ो, तो ये सिद्ध सही जे, येले तिया तमारे truth value, सिद्ध करवानी नसी, तमें आप पगतिया उपर सी चाली गया, येटे truth value छे, जम्मानी लेवामा आवेश, जारे गुणात्मक संसोदन मा, ये बदु सिद्ध करवू पड़े छे, अने credibility, descriptions or interpretations of human experience are, so faithful to the experience, that people having the experience, immediately recognize it, from the way the researcher describes them, संसोदक पक्षे जवाबदर ये भी थाई, संसोदक ये मज करे छे, के येवू ये करवानु छे, येवू अर्थ घटन थाई रेवू छे, तो ये credibility सिद्ध थाई छे, संसोदक के ये प्रस्थापित करवानी छे, ये आरिते ये थाई शके, applicability, येनी external validity, ये generalizability छे, आपड़े जोई तो येनी व्याप्ति थाई छे, के परिणामों छे, नमुनाना परिणामों व्याप्ति विश्वने लागो पाडी शकाई छे, उनात्मक संसोदन ये माटे छेज नहीं, येनी फिटिगनेश जोवाम आवे छे, ये जग्या ये, ये सुँँँँचे, findings can fit context outside this specific study, the results are transferable to other situations and contexts. एक परिष्थिति मा मलेला परिणामों विजी कोई परिष्थिति मा फिट होई शके, ये फिटनेश जोवामा आवे छे, ये जनरलिजबिलिटी जे रिते, गुनात्मक संख्यात्मक संसोदन मा थाई जे, एवी एईया थाई शक्ती नथी, पन फिट होई शाके, ये तले आपड़े तरने तरना मेलामा जे जोई होए, एज बहुठाना मेलामा होए येवु नहीं, पन त्यां जे रिते तमें वर्तिया हो, एम तमें एईया वर्तो तो बहु वांधोनों आवे, करने का बन्ये लोक मेलावो छे, तो फिट थाई शके, आ परिणामों त्ये परिणाम मां त्ये परिश्थिती मां फिट होई शके, पन तेवुझ होए, एवु थाई शके, नहीं, अन्ये छेली जे बाबत छे, न्यूट्रल ताटस थियो, जे वस्तुलक्षिता संख्यात्मक संसोधनों मां छे, तेवी वस्तुलक्षिता ए गुणात्मक संसोधनों मां प्रस्थापित थेली होती नथी, नहीं प्रक्षिता थे संसोधिए अन्यूक्षितमक संसो ना करिण ख्यू को अन्यूंक वस्तुलक्षिता, the researcher maintains the proper distance from the subject to avoid biasing the research. त्यां सुधी के संसोधक जारे एहवाल लखे ने तो थर्ड परशन मा लखे के संसोधक है आम केरूं में आम केरूं एम नो के संसोधक है आम केरूं एम के जारे गुणात्मक संसोधन मा तो ए छे confirmability ये confirm करे when dependability, credibility and fittingness are established जारे अब बदू उपर जे बाबतों छे ए प्रस्थापित थाए त्यारे एने इने इए confirm करे के आम छे तेम छे पेलू छे के वी रित्या थाई छे ए ए इए confirm करे संसोधक पक्षे आ जवाब्दरी उपी थाई, वदू सिद्ध करवा निए जहरे पहला मा पध्दती शाष्ट्री एरी ए सिद्ध थाई जै आगल आपने जे वाद करीने का संसोधक पक्षे जवाबदारियो उभी करेशे संसोधक पक्षे घरू थाईशे यहना कारियो वद्धे शे यहने प्रस्थापित करवुपड एक वे हुँँ साचो उछु यहने ट्राइंग्युलेशन अब दू खप मा लेवुपडे यहने ए एक जग्या है ती माहितीलेदी ए माहितीглий आघर। Indien को किया करेवुफ बाबत विशेनी, माही tiếp एक थी वधू स्रोतो मां थी लेशे, अन्ये वधी माहीटी नू विश्लेशन करीने नक्की करशे, जो अहिया पन आ मलेशे, त्या पन राई थये थायू, पेलामा पन येच छे। ट्रणे बाबतो, कि चारे बाबतो, कि 5 जग्या ये थी मलेली बाबत पांच स्रोतो मां थी मलेली बाबतो माहीती ए शर्खू कह छे अने एटले आम होई यह आपड़े क्या हूँ थाए एक चिग्य एती मले एने तम स्विकारी नती शकता तम एक प्रश्नावली आपोन माहीती एले इने पसी एनू वीशलेशन करो तो संख्यात्मक संसोधन मा यह शक्या छे गुणात्मक संसोधन मा तमार एक थी वदु स्रोत न उप्योग करो पड़े तो तमें आबधी बाबतो आबधा पासा सिद्ध करी शको तो आ गुणात्मक संसोधन ना अर्थने महत्वना संदर्भ मा तमने क्यावा माटे मे नकी करेली केटलीक जे बाबतो हती एहती तमने उप्योगी थाए तो मने आनन्त शे अन्य थाए तमने मने साविळो एनो आनन्त शेज आबार